दोस्तों पोहा तो बहुत बनाए है खाये हैं एक बार इस तरीके से पोहा बनाकर देखिएगा बहुत अच्छा लगेगा नमस्ति दोस्तों आप लोग को मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत हैं और दोस्तों हम देखी आज पोह और स्वाबिन देखें एक मज़ेदार अच्छा सार टेश्टी नास्ता बनाएंगे तो देखिए दोस्तों हम इधर में पानी अच्छे तरीके से बॉइल कर लिए हैं इसमें हम अभी जो स्वाबिन उसको दे रहे हैं उसको अच्छे तरीके से बॉइल कर लेंगे देखिए बॉइल तो हो गया अभी इसको हम ठंडा पानी में देखें अच्छे तरीके से इसका सारा पानी निचोल लेंगे उसके बाद हम जो पोहा लिये थें पोहा को भी अच्छे तरीके से धो लेंगे दो चार बाद धोने के बाद देखिए हम पानी ज़डा लिये हैं अभी देखिए बहुत पानी निकल गया और इधर में हम टमाटर, प्याज, मिर्चा, गाजर, बीम्स काट लिये हैं आप लोग के पास बीम्स कैपसिकम रहेगा तो दीजिएगा मेरे पास नहीं है तो इसलिए हम नहीं दे पाए हैं जो जो सबजी आप लोग को पसंद है सब दीजिएगा बहुत अच्छा लगता है तो इधर में देखिए मेरा कडाई भी गरम हो गया अब हम तेल भी डाल दिये हैं और तेल भी गरम हो गया अब हम जो मेरा सब्जी था इसको हम एकी साथ में साड़ा जो कात लिये थे प्याज़र सब दे रहे हैं अब हम अच्छे तरीके से सब्जी को मिला लेंगे सब्जी के मिलाने के बाद दोस्तों देखिए इसमें पानी थोड़ा निकल रहा है तो इसी टाइम पे हम अभी स्वाद अनुसार नमक देंगे नमक देने से इसका जो सब पानी है ओ भी निकल जाएगा थोड़ा बॉइल भी हो जाएगा थोड़ा फ्राई करने के बाद हम देखिए भी दे रहे हैं फल्दी हल्दी भी स्वाधनुसार देना दोस्तों इसमें आप मिर्ची पाउडर भी दे सकते हो तो मेरे पास नहीं था तो हमने नहीं दिया और इधर में हम एक मैगी मसाला डाल देंगे मैगी मसाला डालने से न, दोस्तो बहुत अच्छा लगता है, खाने में, नहीं लगता है जो हम, हम लोग कोह खा रहे हैं, तो अच्छा लगता है, देखें, ट्राय करना दोस्तो, आभी हम अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे, देखिए मेरा सब्जी, थोड़ा फ्राई भ स्वाबिन और सब्जी को मिला लेंगे और अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे हाँ आप लोग भी अच्छे तरीके से फ्राई करना दोस्तों दोस्तों आप लोग चाहो तो पहले स्वाबिन को फ्राई कर सकते हो करके रख सकते हो तो हम फ्राई नहीं किये हैं हम एक ही बार में देके अच्छे से फ्राई कर लिए है अभी हम देखिकिए मेरा सबजी जो स्वयबिन है ओ मेरा भूज गया है आभ इसी डाइम पे जो हम पूहा रखे थे धोके तो उस पूहा को हम अच्छे तरीके से दे रहे हैं देके अच्छे तरीके से हम मिला लेते हैं देखिए दोस्तों हम अच्छे तरीके से पोहा को मिला लिये हैं सबजी के साथ अभी हम इसको अच्छे तरीके से फ्राइ करेंगे जब तक ये फ्राइ ना हो दोस्तों इस तरीके से बनाएंगे न और बहुत अच्छा भी लगता है खाने में लगता है कुछ नया सा खा रहे हैं और देखिए अहार मेरा पोहा भी बहुत खिला-खिला सा हुआ बना है आप लोग भी इसी तरीके से बना सकते हो देखिए दोस्तो बन गया मेरा स्वाबीन पोहा पोलाओ तो आप भी बनाना दोस्तो एक बार और दोस्तो मेरा वीडियो आप लोग को पसंद आएगा तो प्लीज लाइक करना, कॉमेंट करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना देखिए दोस्तो मैंने पोहा को प्लेट में सर्फ कर लिया अभी ये खाने के लिए बिल्कुल रेडि है और आप लोग भी चले वाओ खाने के लिए देखिए दोस्तो कितना खिला खिला सा हुआ है और दोस्तो ये आप सुभा का टाइम पे खा सकते हो, डिनर पे खा सकते हो इविनिंग स्नैक्स समझके भी खा सकते हो पेट भी भरेगा और बहुत अच्छा भी लगेगा बाई दोस्तों